हाल ही में एक रिपोर्ट जारी किया गया है जिसमें यह बताया गया है कि देश के सबसे अच्छे थानों में झारखंड के निमिया घाट थाना को चयन किया गया है। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है कि आखिर ये जो लिस्ट में शामिल किया जाता है कि पूरे भारत भर में जितने भी थाने हैं उसमें सबसे अच्छा तीन टॉप थ्री में कहीं ना कहीं झारखंड का निमिया घाट को शामिल किया गया है। क्यों शामिल किया गया जाता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो चलिएगा सबसे पहले जानेंगे कि ये निमिया घाट है कहाँ पे। तो ये निमिया घाट जो है ये गिरिडीह जिला में आता है। ये गिरिडीह जिला जो कि पारसनाथ पहाड़ी के लिए जाना जाता है। तो गिरिडीह जिला में आप लोग को निमिया घाट थाना का चयन किया गया है और इसको जो है सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार से नवाजा जाएगा, यानी कि टॉप थ्री में निमिया घाट को चयन करने के बाद केंद्रीय गृह मंत्री जिनका नाम अमित शाह है, अभी वर्तमान में अमित शाह जी क्या देखने को मिलेंगे, अमित शाह वर्तमान में केंद्रीय गृह मंत्री देखने को मिलेंगे, उनके द्वारा सम्मानित किया जाएगा। ये पूरे झारखंड वासियों के लिए बहुत गौरव की बात है। और यहाँ पे 28 नवंबर को रिहर्सल के लिए वहां पे उपस्थित होने का निर्देश भी दिया गया है। जो भी वहां के थानाध्यक्ष है उनको वहां पे बुलाया जाएगा, उनको पुरस्कार से नवाजा जाएगा। बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये सवाल आपके पेपर में भी पूछे जा सकते हैं कि बताइएगा हाल ही में जो देश का सबसे अच्छा तीन थानों को शामिल किया गया उसमें झारखंड का कौन सा थाना है या कहां से बिलोंग करता है, कौन सा जिला से, तो गिरिडीह जिला से आप लोग को याद रख लेना है। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि इनको सम्मान से केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा नवाजा जाएगा। अब एक मन में सवाल आता है कि निमिया घाट थाना में आखिर ऐसा क्या है भाई, क्या ऐसा खास है कि आखिर इसको चयन किया गया है। देखिएगा ये प्रत्येक वर्ष ये रिपोर्ट जो है केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें देखा जाता है कि यहाँ पे आम लोगों के लिए, पब्लिक लोगों के लिए कैसा वहां पे व्यवस्था है, चाहे पुलिस का व्यवहार कैसा है वहां पे, बाथरूम वगैरह जो है वो कैसा, साफ सफाई है कि नहीं, जो भी जेल वगैरह, जैसे क्या होता है ना कि तुरंत तो बड़ा जेल में नहीं ना डाला जाता है, आगे वहां पे कोई भी एफआईआर वगैरह होता है, कैसा है, लोगों के साथ थाना अध्यक्ष का क्या संबंध है, कैसा रिलेशन है, क्या वो अच्छे से बात करते हैं कि नहीं करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे थानाध्यक्ष होते हैं वो चाहते हैं कि नहीं मामला ज्यादा नहीं बढ़े, वो आपसी सहमति से कहीं ना कहीं दोनों पक्षों को जो है समझा बुझाकर जो है चीजों को समेट भी देते हैं। तो यहाँ पे थाना में सुविधा हो या पुलिस कर्मियों को फिट रहने के लिए थाना में उपलब्ध सुविधा, विकलांग लोगों के लिए रैंप की सुविधा, यानी कि जो बुजुर्ग वगैरह लोग हैं उनको जाने आने के लिए भी बहुत अच्छा से वहां पे व्यवस्था किया गया है। थाना परिसर में बोला जा रहा है कि एक अच्छा व्यवस्था, साफ सफाई पे सीसीटीवी कैमरा से लैस है, फायर सेफ्टी का विशेष तौर पे ध्यान दिया गया है। यहाँ पे हाजत की भी सुविधा कई बिंदुओं पर निरीक्षण किया गया जो कि सही पाया गया। तो अभी तक का महत्वपूर्ण ये अपडेट आप लोग के लिए रहेगा। और आपको बता दूं कि यहाँ पे निरीक्षण का यह कार्य निमिया घाट के तत्कालीन थाना प्रभारी राणा जंग बहादुर के समय हुआ था, इसलिए ट्रॉफी लेने के लिए उन्हें ही निर्देश दिया गया है। यानी कि राणा जंग बहादुर जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि एक बार पुनः जो है झारखंड को जो है पूरे भारतवर्ष पर जो है विश्व पटल पे कहीं ना कहीं नाम रोशन करने का मौका दिए हैं, क्योंकि इस तरह का न्यूज बहुत कम ही देखने को मिलते हैं, मगर इस तरह का न्यूज भी आते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए सबसे ज्यादा जो है फायदेमंद साबित होता है। और इसी तरह के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मैं कोशिश करूंगा कि इसी तरह का जो काम की चीजें हैं उसको वीडियो लेकर आऊंगा आप लोग को। और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।